Target classes with harish sir में आपका स्वागत है। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। देखते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें दिया गया है, निम्नलिखित में से एस्कॉर्बिक एसिड का कौन सर्वश्रेष्ठ स्रोत है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आंवला, अमरूद, नींबू, टमाटर। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें जो है, जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, आंवला। और विटामिन सी, विटामिन सी का जो रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। पिछली वीडियो में आप लोगों को बताए थे, इसमें नींबू बताए थे, लेकिन नींबू जो इसमें रॉन्ग आंसर हो जाएगा, जो राइट आंसर इसका होगा आंवला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, स्वच्छता के पांच घटक हैं, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य। चार ऑप्शन दिए गए हैं, आध्यात्मिक, सामाजिक व स्वास्थ्य वातावरण, सामाजिक शिक्षा व स्वस्थ वातावरण, आध्यात्मिक चिकित्सा व स्वस्थ वातावरण, सहनशील लचीलापन व शारीरिक बनावट। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। स्वच्छता के पांच घटक हैं, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक घटक, और तीसरा इसमें जाएगा आध्यात्मिक, चौथा सामाजिक, पांचवा जाएगा स्वास्थ्य घटक। इसका राइट आंसर क्या है? ए है। Question number two, question number three, अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए मनुष्य को प्रतिदिन कम से कम कितने समय व्यायाम करना जरूरी है? दस मिनट, बीस मिनट, तीस मिनट, चालीस मिनट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, तीस मिनट। यानी अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए मनुष्य को प्रतिदिन कम से कम तीस मिनट अवश्य व्यायाम करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित स्वास्थ्य संकल्पनाओं में से कौन सी संकल्पना नवीनतम है? जैव चिकित्सा संकल्पना, मानसिक सामाजिक संकल्पना, धार्मिक संकल्पना, पारिस्थितिकीय संकल्पना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, धार्मिक संकल्पना। धार्मिक संकल्पना या आध्यात्मिक आयाम को स्वास्थ्य के नए संकल्पना को जोड़ता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसमें अच्छे स्वास्थ्य के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए किस प्रकार का व्यायाम आवश्यक है? हल्की यानी हल्का व्यायाम, भारी यानी सख्त व्यायाम, मध्यम यानी मध्यम प्रकार का व्यायाम या नियमित। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित व्यायाम आवश्यक है। यदि व्यायाम नियमित रूप से किया जाए तो यह शारीरिक पुष्टि व योग्यता में सुधार लाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, फिट और स्वस्थ रहने के लिए क्या आवश्यक है? तो फिट और स्वस्थ रहने के लिए क्या आवश्यक है? अभिरुचि, आचार व्यवहार, दिनचर्या, जीवन शैली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, जीवन शैली। यानी स्वस्थ जीवन शैली स्वास्थ्य संबंधी अनेक समस्याओं के प्रभाव तथा घटना से बचाने, स्वास्थ्य लाभ या रिकवरी, रिकवरी प्राप्त करने, जीवन स्तर को उन्नत बनाने का एक महत्वपूर्ण साधन है। क्वेश्चन नंबर सेवन, स्वास्थ्य की मुख्य रूप से जिम्मेदारी है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, समुदाय की, व्यक्ति विशेष की, राज्य की, माता-पिता की। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, व्यक्ति विशेष की। क्वेश्चन नंबर एट, अच्छे स्वास्थ्य के लिए भोजन क्यों आवश्यक है? तो अच्छे स्वास्थ्य के लिए भोजन क्यों आवश्यक है? देखो, अंग विन्यास विकृतियां, विकास, तुरंत उत्तर, और चौथा इसमें दिया गया है अच्छी आदत। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, यानी अच्छा भोजन या संतुलित आहार भोजन के वृद्धि, विकास, कार्य तथा स्वास्थ्य संरक्षण के लिए आवश्यक तत्वों को सम्मिलित करता है। बी जो इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से अच्छा स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? किस पर निर्भर करता है? व्यायाम और आराम, आहार और पोषण, स्वच्छता और आदतें, इनमें से सभी। तो अच्छा स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? व्यायाम और आराम, तो ये भी इसका जो राइट आंसर है, ठीक है। आहार और पोषण, ये भी ऑप्शन सही है। स्वच्छता और आदतें, ये भी राइट है। जब ऊपर के तीनों इसमें राइट हैं तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, इनमें से सभी। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्न में से कौन सा व्यायाम का लाभ नहीं है? वसा को घटाना, रक्तचाप को बनाए रखना, चोट रोगों से मुक्ति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, चोट जो है व्यायाम का लाभ नहीं है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन इसमें अधिक समय तक या अधिक व्यायाम करने से असुविधा या कम हुई क्षमता को कहते हैं। जकड़, शोष, गहरी थकान, थकावट। तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं गहरी थकान। सी जो इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अच्छे भोजन के लिए आवश्यक मूल शर्तें हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सही भोजन, व्यक्तिगत और पारिवारिक स्वच्छता, व्यायाम और आराम, ऊपरी सभी। तो इसमें चार ऑप्शन जो दिए गए थे, यानी अच्छे भोजन के लिए आवश्यक मूल शर्तें, सही भोजन ये भी राइट है, व्यक्तिगत और पारिवारिक स्वच्छता ये भी राइट है, और व्यायाम और आराम ये भी राइट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी ऊपरी सभी।
व्यक्ति का स्वास्थ्य जो है कई कारकों पर निर्भर करता है, तो इसमें आनुवांशिक, पर्यावरण, उचित आहार, नियमित व्यायाम, उचित विश्राम और निद्रा तथा तनाव से मुक्ति। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, चौबीस से अड़तालीस घंटों में तीव्र गति से भार का कम होना किस कारण होता है? किस कारण होता है? देखो, एपिटाइट लॉस, पानी की कमी, कठिन परिश्रम, उपवास। तो 24 से 48 घंटों में तीव्र गति से भार का कम होना किस कारण होता है? तो यह होता है उपवास। क्या होता है? उपवास। यानी शरीर का तीव्र गति से भार का कम होना यानी पानी की कमी के कारण माना जाता है। इसका जो है डी जो राइट आंसर नहीं है, जो है बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, पानी की कमी, बी जो इसका क्या है, राइट आंसर है। अगर 24 से 48 घंटों में तीव्र गति से भार कम हो रहा है तो किसके कारण कम, कम हो रहा है? पानी की कमी के कारण। क्वेश्चन नंबर 14, निम्न में से कौन सा स्कूल स्वास्थ्य शिक्षा कार्यक्रम का भाग नहीं माना जाता है? स्वास्थ्य प्रशिक्षण, स्वास्थ्य निर्देश, स्वास्थ्य सेवाएं, स्वास्थ्य निरीक्षण। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, स्वास्थ्य प्रशिक्षण। ए जो इसका राइट आंसर है। Question number 15, J E Park, J E Park ने स्वास्थ्य शिक्षा के निम्न में से कौन से उद्देश्य नहीं सुझाए? वांछनीय स्वास्थ्य अभिवृद्धि का विकास, कार्य के लिए परामर्श, व्यक्तियों को अभिप्रेरित करना, व्यक्तियों को सूचित करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, वांछनीय स्वास्थ्य अभिवृद्धि का विकास। क्वेश्चन नंबर 16, बहुत कठिन व्यायाम के समय किसी को थकावट आने का प्रमुख कारण है। तो क्या इसका कारण है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। ग्लाइकोजन का निःशेषण, दुग्ध अम्ल का बनना, ऑक्सीजन डेप्ट, कार्बन डाइऑक्साइड। का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, दुग्ध अम्ल का बनना। यानी जब मांसपेशियों को कठिन व्यायाम के समय पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है या नहीं मिल पाती है तो लैक्टिक एसिड बनना जो है शुरू हो जाता है। ठीक है, जब ऑक्सीजन नहीं मिलता है, नहीं मिल पाता है तो क्या है, लैक्टिक एसिड बनना शुरू हो जाता है। और लैक्टिक एसिड जो है मांसपेशी कोशिकाओं के लिए उपयोगी नहीं है। किसके लिए? लैक्टिक एसिड जो है मांसपेशी कोशिकाओं के लिए उपयोगी नहीं है। लेकिन यकृत व्यायाम के बाद में, यकृत व्यायाम के बाद में इसे ग्लूकोज में बदल देता है। किसमें? ग्लूकोज में बदल देता है तथा लैक्टिक एसिड मांसपेशी कोशिकाओं के अंदर जम जाता है और थकावट होने लगती है। ठीक है, लैक्टिक एसिड के कारण क्या होता है, यानी थकावट महसूस होने लगती है। ठीक है, और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी है, दुग्ध अम्ल का बनना। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्न में से कौन सा तत्व स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का भाग नहीं माना जाता है? तो चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, बॉडी कंपोजिशन, कार्डियोवैस्कुलर स्ट्रेंथ, मांसपेशी शक्ति, प्रतिक्रिया समय। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, प्रतिक्रिया समय। ठीक है, यानी रिएक्शन टाइम हो जाएगा। यानी फिटनेस को सामान्यतया बिना अधिक थकान के दैनिक गतिविधियों को पूरा करने की दक्षता को स्वास्थ्य संबंधी प्रतिक्रिया यानी समय दक्षता का भाग नहीं माना जाता है। प्रतिक्रिया का समय, ठीक है, इसका जो डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एटीन, स्वास्थ्य संबंधी दक्षता का प्रमुख घटक है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस, बॉडी कंपोजिशन, मांसपेशी शक्ति, लचीलापन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, कार्डियोवैस्कुलर एंड्योरेंस। ठीक है, ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से क्या स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम से संबंधित नहीं है? चार ऑप्शन है इसमें, कैरियर संबंधी परामर्श, स्वास्थ्य संबंधी रिकॉर्ड, साफ सफाई, रोग का उपचार।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? यानी स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम से संबंधित नहीं है, देखो ये तो इसमें है नहीं, ठीक है। यानी स्वास्थ्य संबंधी रिकॉर्ड तो रॉन्ग हो जाएगा, साफ सफाई ये भी रॉन्ग हो गया, और रोग का उपचार ये भी रॉन्ग हो गया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, कैरियर संबंधी परामर्श। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, वयस्क मानव शरीर में पानी की मात्रा की रेंज होती है, कितनी रेंज होती है पानी की? देखो बीस से चालीस प्रतिशत, पचास से पचहत्तर प्रतिशत, तीस से साठ प्रतिशत, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, पचास से पचहत्तर प्रतिशत। यानी जल एक जो स्वच्छ, स्वाद रहित तथा गंध रहित तरल होता है, ठीक है, जो रासायनिक संगठन में दो भाग, कितने? दो भाग, हाइड्रोजन तथा एक भाग ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कितने? ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। इसका राइट आंसर क्या है? बी है। यानी वयस्क मानव शरीर में पानी की मात्रा की रेंज होती है पचास से पचहत्तर प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत शर्तों में शामिल है उपयुक्त आहार, व्यक्तिगत और घरेलू साफ सफाई, व्यायाम और आराम, ये सभी। तो इसमें जो ऑप्शन जो दिए गए हैं, पहला था इसमें उपयुक्त आहार, तो अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक मूलभूत शर्तों में शामिल है, शामिल है। व्यक्तिगत और घरेलू साफ सफाई ये भी आवश्यक है। व्यायाम और आराम ये भी आवश्यक है। तो राइट आंसर क्या होगा इसका? डी हो जाएगा। यानी ये सभी ऊपर दिए गए तीनों पॉइंट क्या है? राइट, डी इसका राइट आंसर है। Question number twenty two, hepatitis B virus शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यकृत, मस्तिष्क, हृदय, गुर्दा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यकृत। यानी हेपेटाइटिस बी वायरस शरीर के यकृत अंग को प्रभावित करता है। किसको? यकृत को। और हेपेटाइटिस के जो विषाणु होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं। विषाणु कितने प्रकार के होते हैं? ये छह प्रकार के होते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से क्या स्वास्थ्य से जुड़ा फिटनेस घटक है? प्रतिक्रिया योग्यता, फुर्ती, तेजी, पेशीय सहन शक्ति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, पेशीय सहन शक्ति। यानी स्वास्थ्य संबंधी सक्षमता के जो घटक होते हैं इसमें फर्स्ट होता है शरीर की संरचना। फर्स्ट क्या होता है? शरीर की संरचना। सेकंड होता है मांसपेशीय सहन शक्ति। थर्ड होता है मांसपेशीय शक्ति। और चौथा होता है इसमें लचीलापन। पांचवा होता है हृदय श्वसन सहनशीलता, हृदय श्वसन सहनशीलता। क्वेश्चन नंबर 24, एक छोटा बच्चा किस कमी से साइकिल नहीं चला पाता है? चार ऑप्शन है इसमें, परिपक्वता, अपरिपक्वता, कम प्रोटीन, कम वसा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, परिपक्वता। यानी एक छोटा बालक परिपक्व न होने के कारण साइकिल नहीं चला पाता है। सीखने के लिए मानसिक और शारीरिक परिपक्वता आवश्यक है। मानसिक और शारीरिक परिपक्वता आवश्यक है। इसका जो ए राइट आंसर है परिपक्वता। क्वेश्चन नंबर 25, स्वास्थ्य शिक्षा में बुनियादी सिद्धांत कहाँ से प्रारंभ करना है? प्राचीन से आधुनिक, प्राचीन से आधुनिक, प्रारंभिक से हाल ही का, स्वैच्छिक से गैर स्वैच्छिक, जानकारी से अनभिज्ञता। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, जानकारी से अनभिज्ञता। यानी स्वास्थ्य शिक्षा में बुनियादी सिद्धांत जो है जानकारी से अनभिज्ञता प्रारंभ करना है। क्वेश्चन नंबर 26, मुख्यतः स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? तो स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, जनिक, जैविक, सांस्कृतिक, सामाजिक।
तो मुख्यतः स्वास्थ्य किस पर निर्भर करता है? सामाजिक पर निर्भर करता है। ठीक है, कि स्वास्थ्य की शुरुआत जो है हमारे घर आसपास काम करने की जगहों से होती है। ठीक है, घर हो गया, आसपास काम करने की जगहों से होती है। हमारा बाहरी वातावरण अगर स्वच्छ है तो हमारा स्वास्थ्य क्या है, अच्छा बना रहता है। ठीक है, इसका जो डी राइट आंसर है सामाजिक। क्वेश्चन नंबर 27, स्वस्थता का अर्थ है आंतरिक शक्ति की क्षमता, आंतरिक शक्ति की क्षमता, अमीर होना, स्वस्थ रहना, सुडौल शरीर। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी स्वस्थता का अर्थ है आंतरिक शक्ति की क्षमता, आंतरिक शक्ति की क्षमता। क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित में से किसके द्वारा स्कूल स्वास्थ्य रिकॉर्डों का प्रयोग किया जाता है? किसके द्वारा किया जाता है? चिकित्सा अधिकारी, नर्सों द्वारा, शारीरिक शिक्षा टीचर या कंपाउंडर्स। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, शारीरिक शिक्षा टीचर के द्वारा स्कूल स्वास्थ्य रिकॉर्डों का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 29, अच्छे स्वास्थ्य का मुख्य कारक माना जाता है। तो कौन सा कारक इसमें मुख्य माना जाता है? चार ऑप्शन हैं, प्रदूषित रहित पर्यावरण, पौष्टिक आहार, अच्छी जीवन दिनचर्या, तनाव रहित जीवन। यहाँ पर जो तनाव रहित हो जाएगा, यहाँ पे वाह हो जाएगा, ठीक है, तनाव रहित जीवन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, अच्छी जीवन दिनचर्या। यानी अच्छे स्वास्थ्य का मुख्य कारक अच्छी जीवन दिनचर्या को माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 30, सर्प काटने के तुरंत बाद क्या करना चाहिए? चार ऑप्शन इसमें, चूसना, केप बैंडेज का प्रयोग, रोगाणुरोधक का प्रयोग, दो निकेट बैंडेज का प्रयोग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, चूसना। ठीक है, यानी सर्प के कटे हुए स्थान के स्थान के थोड़ा ऊपर की ओर रुमाल, टाई या अन्य किसी रस्सी से कसकर बांध देना चाहिए। ठीक है, ये जो इसका राइट आंसर है चूसना, और उसको जो रस्सी से कायदे से बांध देना चाहिए। और सेकंड इसमें पॉइंट हो जाएगा, सांप के कटे हुए स्थान पर चीरा लगाना चाहिए। ठीक है, चीरा लगाना चाहिए और विष का शोषण करना चाहिए। यदि विष खींचने का कोई साधन ना मिले तो मुंह से ही कटे हुए स्थान पर चूस कर थूकना चाहिए, यानी उसको विष जो क्या होता है, विष को उसको चूस कर थूक देना चाहिए, परंतु मुंह से छाले या कटा हुआ नहीं होना चाहिए। ठीक है, छाले या कटा हुआ नहीं होना चाहिए, नहीं तो विष चूसने वाले व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर जाएगा। ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, चूसना। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, जैविक स्वस्थता के दृष्टिकोण से स्वस्थता का वास्तविक आशय किसकी स्वस्थता के संबंध में है? चार ऑप्शन हैं इसमें, हाथ पैर, जीवपूर्ण रूप से, विसेरल अंग, शरीर के विभिन्न प्रणाली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा राइट आंसर, शरीर के विभिन्न प्रणाली, यानी जैविक स्वस्थता के दृष्टिकोण से स्वस्थता का वास्तविक तात्पर्य शरीर के विभिन्न प्रणाली यानी स्वस्थता के संबंध को दर्शाती है। डी क्या इसका राइट आंसर है। और जो लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। धन्यवाद।